नमस्कार साथियों, एग्री पेज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मैं आप लोगों के लिए एक मॉडल पेपर लाया हूँ कृषि पशुपालन एवं पशु चिकित्सा विज्ञान का। दोस्तों, वैसे तो ये पेपर जो है ये हो चुका है दोस्तों, पच्चीस फरवरी को ये पेपर हो चुका है। मैं ऑलरेडी आप लोगों को ये क्वेश्चन पेपर दिखा भी चुका हूँ सॉल्व करवा के, और इसमें से दोस्तों कुछ क्वेश्चन छपे थे वो दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों, कल जो है 28 फरवरी है, आपका कृषि अर्थशास्त्र का दोस्तों पेपर है, वो भी मैं क्वेश्चन मॉडल पेपर आपको आज ही मैं प्रोवाइड करवा दूंगा अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं इसको। पहले यहाँ पर आपको पता ही है, यहाँ पर उल्टा ही होता है, पहले विस्तृत उत्तर ही देता है, जबकि अंत में होना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं, एक पहला है, एक गाय की उम्र ज्ञात करने की कौन-कौन सी विधियां हैं अथवा निम्नलिखित नस्लों के मूल स्थान, मुख्य लक्षण एवं उपयोगिता। दोस्तों इसमें से मैं आपको बताऊं, ये वाला जो है ना, ये हर इस बार के पेपर में ये मुर्रा भी आई थी, ये इसी प्रश्न में मूल स्थान लक्षण उपयोगिता, और होलिस्टीन फ्रीजियन भी आया था, मुर्रा होलिस्टीन फ्रीजियन, ये दोनों आया था। यहाँ पर उम्र ज्ञात करने की विधियाँ, तो दोस्तों मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, ये मेरी सेल्फ में ट्रिक है, मैंने खुद ही बनाई है। तो उम्र ज्ञात करना है ना, तो आपको एक शब्द याद रखना है, Bharat, B H A R A T. So one minute, यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो रही है, B H A R A T. यहाँ से आप उम्र ज्ञात करने की विधियाँ बड़ी आसानी से देख सकते हैं। बी का मतलब पता है, बी का मतलब है बॉडी, यानी जो उसका शरीर है, शारीरिक आकार देखकर। एच का मतलब है हुब्स, हुब्स मतलब होता है खुर, यानी खुरों को देखकर। यहाँ पे ए जो है ये साइलेंट रहेगा, इसका कोई अर्थ नहीं है। अब आगे है आर, आर से हो जाएगा यानी रिकॉर्ड, जो अभिलेख होता है रिकॉर्ड द्वारा। ए से हो जाएगा यहाँ पे नहीं दोस्तों, यहाँ ए भी जो है, ए भी यहाँ पे साइलेंट रहेगा। और टी से हो जाएगा टीथ, यानी टूथ, यानी दांतों द्वारा, टी से हो जाएगा दांतों द्वारा। तो इस ट्रिक से आपको चार याद हो जाएगा, एक आपको अलग से याद करना है। बी यानी बॉडी द्वारा, एच यानी हुब्स द्वारा, आर यानी रिकॉर्ड द्वारा, टी मतलब टूथ द्वारा। और हुब्स हो ही गया, एक होता है हॉर्न्स यानी सींगों द्वारा, तो सींगों द्वारा आपको अलग से याद करना है, एच एच दोनों का होता है। तो यहाँ पर मैंने हुब्स के यानी खुर का रख दिया। दोस्तों भारत ट्रिक से आप चार को याद रख सकते हो, चार उम्र ज्ञात करने की विधियां को। बी से हो जाएगा बॉडी, और एक बार फिर से लिख देते हैं, B H A R A T, body, hooves और रिकॉर्ड, एच और यहाँ पे टीथ हो जाएगा। यहाँ पे हरियाणा का देखो, ये भी हम देख लेते हैं। वैसे तो दोस्तों उम्र ज्ञात करने की विधियाँ सबसे अच्छी अभिलेख विधि है, क्योंकि वहाँ पर एकदम सटीक उम्र आपको पता चलती है। लेकिन ये दिक्कत ये है कि ये सिर्फ बड़े फार्मों पर अपनाई जाती है अपने यहाँ, तो जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ के लिए दंत विधि है, टीथ द्वारा है, वो सबसे उपयुक्त मानी जाती है। आगे निम्नलिखित नस्लों के मूल स्थान, मुख्य लक्षण एवं उपयोगिता। तो यहाँ पर पहले तो है यहाँ पर हरियाणा गाय। हरियाणा गाय के बारे में पूछा जा रहा है। हरियाणा का आपको पता है, हरियाणा वैसे नाम से ही पता है हरियाणा, तो यहाँ पर हरियाणा का हिसार तथा रोहतक जिला हो जाएगा। और मूल स्थान मुख्य मुख्य लक्षण पूछ रहा है, लिख सकते जैसे दुधारू नस्ल, सॉरी दुधारू ने द्विकाजी नस्ल है हरियाणा, और ये उपयोगिता हम इसके लिख सकते हैं, ये द्विकाजी नस्ल है और ये दूध भी देती है, दूध के लिए भी पाला जाता है, और इसके बैल जो होते हैं कृषि कार्य में भी उपयुक्त होते हैं, उसके लिए भी पाला जाता है। मुर्रा आगे देखा जा रहा है, तो मुर्रा का पहले उत्पत्ति स्थान हरियाणा, पंजाब तथा दिल्ली ये क्षेत्र हो जाएगा। आगे मुख्य लक्षण, तो ये दोस्तों लक्षण बता देते हैं, ये एकदम काली, एकदम इसका शरीर जो होता है शारीरिक अंग वो पूरा एकदम काला होता है, ब्लैक होता है। और एक और लक्षण है कि इसकी जो सींगें होती हैं वो अंगूठी नुमा, यानी ऐसी मुड़ी हुई होती हैं अंगूठी की तरह। लेकिन अगर सिंगरोधन कर दिया जाएगा तब तो नहीं पता चलेगा अंगूठी वाले सींगों की वजह से, इसलिए इसका शारीरिक अंग एकदम काला होता है। आगे लक्षण बता ही दिया हमने। उपयोगिता, ये भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है। इसका दूध उत्पादन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा, सबसे अधिक दूध देने वाली नस्ल है दोस्तों भारत की। आगे है जमुनापारी बकरी, तो जमुनापारी बकरी का दोस्तों उत्पत्ति स्थान हो जाएगा इटावा, उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश का इटावा जिला। और मुख्य लक्षण पूछा जा रहा है तो आप ये, ये दोस्तों बकरी में ये वैसे तो द्विकाजी नस्ल है, यानी डुअल पर्पज है, लेकिन ये जो दूध वे अच्छी मात्रा में, अच्छी कीमत, अच्छी मात्रा में दूध दे देती। तो मुख्य लक्षण हो जाएगा इसकी भारत की सबसे बड़ी नस्ल है बकरियों की, इसका शरीर बड़ा होता है, उससे आप इसको जान सकते हैं। उपयोगिता, तो ये द्विकाजी नस्ल है, वैसे दूध भी अच्छी मात्रा में दे देती, लिख सकते हैं। आगे हिसार डेल, हिसार डेल पूछा जा रहा है। हिसार डेल दोस्तों एक भेड़ जो है वो उसकी नस्ल है, इसका उत्पत्ति स्थान हो जाएगा हरियाणा का हिसार राज्य। आगे भदावरी पूछा जा रहा है, तो इसका उत्पत्ति स्थान हो जाएगा भदरवाह जिला। और भदावरी दोस्तों एक बता देते हैं आपको, ये एक भदावरी जो है भैंस की नस्ल है। इसका जो मुख्य उप-, मतलब उपयोगिता है बहुत ही मेन है, अधिकतर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसका दूध जो होता है उसमें 8 से 13 प्रतिशत तक वसा पाई जाती है।
आगे होलिस्टीन फ्रीजियन, दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण गाय की विदेशी नस्लों में से एक है, काफ़ी नहीं सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसका दोस्तों मूल स्थान हॉलैंड है। और मुख्य लक्षण ये दोस्तों विश्व की सबसे भारी भरकम नस्ल है, यानी भारत की अगर बात करें तो भारत की सबसे भारी भरकम गाय की नस्ल है काकरेज। और अगर बात करें विश्व की तो विश्व की ये होलिस्टीन फ्रीजियन हो जाएगी। और एक और इसका लक्षण है कि मतलब इसमें क्या होता है कि इसका जो शारीरिक रंग होता है सफ़ेद होता है, उस पर सफ़ेद सफ़ेद चित्तियाँ पाई जाती हैं। उपयोगिता विश्व की सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है, सबसे अधिक दूध देती है विश्व में, अपेक्षाकृत सबसे अधिक दूध देती है। और इसका दूध उत्पादन जो है यानी ये दोस्तों आया भी था, होलिस्टीन फ्रीजियन के बारे में भी आया था, बताया मैंने आपको। पचपन सौ से यानी पचपन सौ से छः हजार लीटर तक ये प्रति ब्यात दूध दे देती है। ओके, आगे गाय के बाह्य शरीर की बनावट, उस की बनावट का उसके शारीरिक क्रियात्मक कार्यों से संबंध क्या है, संक्षेप में लिखिए। अथवा आप ये दोस्तों ये चारा वाला प्रश्न आ गया है, अथवा ये भी आप लिख सकते थे। दोस्तों एक मैं अब आपको बात बता दूं, पता नहीं क्यों इस बार ये दोस्तों जो चारा वाला क्वेश्चन आता है पता नहीं क्यों आया नहीं, हर बार आता है लेकिन इस बार नहीं आया। ये आप देख सकते हैं। आगे है पशु की पशुशाला की सफाई एवं रोगाणु रहित किस प्रकार किया जाता है, तो वर्णन करना है। अथवा आप साइलेज क्या है, आप साइलेज किस प्रकार बनाए। दोस्तों साइलेज आया था इस बार, साइलेज दोस्तों क्वेश्चन मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दूंगा, जो मैंने वीडियो बना दिया है ऑलरेडी प्रश्न पत्र का। इस बार क्वेश्चन पेपर 25 फरवरी को हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर पशुशाला की सफाई तो रोगाणु रहित है वो फिनाइल द्वारा किया जाता है, या रसायन विज्ञान की भाषा में उसे फिनॉल कहा जाता है, फिनाइल को ही। तो और यहाँ पे सफाई पूजा रहा है तो सफाई तीन प्रकार की होती है गौशाला या पशुशाला में, नियमित, सामयिक और असामयिक, तीन प्रकार की सफाई होती। आगे नर बछड़ों को बधियाकरण करने की विधियां लिखिए। दोस्तों ये बधियाकरण भी इस बार भी आया था दोस्तों, वो भी छः नंबर में आया था पूरा। ये जब भी विधियां आएगा छः नंबर का ही आता है। तो आपको पता ही है बधियाकरण करने की दो विधियां होती हैं, यहाँ पे एक ग्रामीण होता है, मैंने पूरा दोस्तों डिटेल में लिखा था, और एक होता है वैज्ञानिक विधि। अब ग्रामीण तो कुछ नहीं, वैज्ञानिक में फिर तीन चार यहाँ पर पार्ट आते हैं, ऐसा ऐसा करके मैंने चार्ट बनाया था, तीन आता है यहाँ, या एक तो हो जाएगा रक्तहीन विधि, दूसरा हो जाएगा मतलब इंसीजन द्वारा यानी चीरा लगाकर, तीसरा हो जाएगा रासायनिक पदार्थों द्वारा। तो रक्तहीन विधि में फिर दो आ जाएगा यहाँ पर, ऐसा करके रक्तहीन विधि में एक तो बर्डिजो कैस्ट्रेटर से, दूसरा इलास्टेटर से। और जो रासायनिक विधि है उसमें दोस्तों एक स्टील वेस्ट्रॉल नामक टेबलेट आता है, वो सिर्फ मुर्गों को ही दिया जाता है, मुर्गों में ही बधियाकरण किया जाता है उसके द्वारा।
और ये दोस्तों मैंने कहा ना, जब भी विधियाँ आता है तब छः नंबर का ही आता है। और एक और बता दूं कि बधियाकृत मुर्गे को कैपोन कहते हैं और बधियाकरण की क्रिया जब कुक्कुट में की जाती है तब उसे कैपोनाइजेशन कहते हैं। आगे देखा, देखते हैं यहाँ पर पशु में सिंगरोधन यानी डिहॉर्निंग की विधियाँ यहाँ पर पूछी जा रही हैं। तो एक शब्द मैं आपको ये भी मैंने ट्रिक सेल्फ मेड है, मैंने इसको ट्रिक बनाई है इसके लिए सिंगरोधन के लिए। तो हो जाएगा एक शब्द आपको लिखना है याद, C beam, C B E E M, C beam. यहाँ पर हो जाएगा केमिकल यानी रासायनिक विधि और ब्रीडिंग यानी प्रजनन से, इलेक्ट्रिकल विधि इलस्ट्रेटर द्वारा, मैकेनिकल यानी यांत्रिक द्वारा। ये पांच विधियां होती हैं सिंगरोधन की। C beam, C B double E M, इससे आपको याद रखना। आगे कृषि में पशुधन का महत्व, दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ही आप लिख सकते हैं, मुझे पता है काफ़ी सारा महत्व होता है। आगे यहाँ पर दे रहा है कि कृत्रिम गर्भाधान के लाभ लिखना है यहाँ पर। दोस्तों अब आंसर मैं आपको ज़्यादा नहीं बता पाऊंगा, वीडियो ऐसे ही लंबी हो चुकी है काफ़ी। कृत्रिम गर्भाधान के लाभ पूछा जा रहा है। देसी गाय विदेशी, दोस्तों ये इस बार भी आया था देसी और विदेशी गाय में अंतर, तो मैंने लिखा था पूरा देसी गाय में कुकुद नहीं होता, विदेशी गाय में कुकुद पाया जाता है। ये दो ही लक्षण वैसे अंतर आया था इस बार। देसी गाय अपेक्षाकृत कम दूध देती है, विदेशी गाय अधिक दूध देती है। और, और ये उदाहरण अंतर में आप उदाहरण भी दो तीन लिख सकते थे देसी गाय और विदेशी गाय का। जैसे देसी में आप लिख सकते हैं साहिवाल, सिंधी, थारपारकर, हरियाणा और कैनकथा गंगातीरी। विदेशी में आप लिख सकते हैं ब्राउन स्विस, वैसे विदेशी गायों का सिर्फ उत्पत्ति स्थान होता है, जैसे ब्राउन स्विस का हो जाएगा स्विट्जरलैंड, होलिस्टीन फ्रीजियन का हॉलैंड, जर्सी का हो जाएगा इंग्लिश चैनल का जर्सी द्वीप समूह जो फ्रांस के पास है, ये सब लिख सकते हैं। आगे रोमंथिक पशुओं के दंत सूत्र, रोमंथी पशुओं यानी रूमिनेट्स, रूमिनेट्स यानी रोमंथी वो होते हैं जिनमें जुगाली जो करते हैं, मतलब जुगाली मतलब क्या होता है, वो पहले तो खा लेते हैं चारा, फिर थोड़ा थोड़ा ऊपर लाकर मतलब उसको पचाते हैं, उसी को कहते हैं रोमंथी पशु। आगे ट्रोकार और कैन्यूला, तो ट्रोकार और कैन्यूला दोस्तों क्या होता है, जब पशु में आपने सुना होगा एक पशु में अफारा रोग हो जाता है, पशु का एक होता है अफारा रोग। तो अफारा रोग में क्या होता है कि उसके पेट में एकदम गैस भर जाता है, तो ट्रोकर और कैन्यूला का उपयोग उसके पेट से मतलब गैस को बाहर निकालने के लिए किया जाता है। और अगला है पशुओं में दुग्ध ज्वर बीमारी होने के कारण लिख सकते हैं आप। यहाँ पर है बहुविकल्पीय प्रश्न, गंगातीरी गाय का गर्भकाल। दोस्तों ये मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे नहीं पूछेगा कि देसी गाय का गर्भकाल विदेशी गाय का, गंगातीरी गाय का गर्भकाल पूछा जा रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा 280 दिन। इस ऑप्शन के हिसाब से 280 दिन, वैसे 280 से 250 यानी दो साढ़े दो सौ बयासी, आपको एकदम एक्यूरेट डाटा लिखना है तो दो सौ बयासी दशमलव पाँच, दो सौ बयासी दशमलव पाँच हो जाए। आगे पशुओं में खुरपका और मुंहपका बीमारी होने का कारण, तो दोस्तों ये अब मुझे विश्वास है आप लोगों ने कर लिया होगा, खुरपका और मुंहपका यानी फुट एंड माउथ डिजीज किस कारण होता है। आगे देखते हैं निम्न में से कौन सी भैंस की संकर नस्ल, ये भी इस बार आया था 2023 में ये आया था, मैं आपको दिखा चुका हूँ क्वेश्चन पेपर पहले ही। तो भैंस की संकर नस्ल किया भी था हमने, मेहसाना हो जाएगा, और इसका क्रॉस से बनी है मुर्रा गुड़े सुरती के क्रॉस से मेहसाना बनी है। आगे सुरती नो, बताया मैंने मुर्रा गुड़े सुरती। जाफराबादी इसमें जो है क्या है गलकंबल पाया जाता है। भदावरी में सर्वाधिक वसा आठ से तेरह प्रतिशत। बकरी का गर्भकाल पूछा जा रहा है तो इस ऑप्शन के हिसाब से 145 से 150 दिन, वैसे तो 148 दिन होता लेकिन 145 से 150 दिन आप कर सकते हैं। आगे गाय का जेर ओवर यानी ब्याने के कितने दिन बाद गिर जाना चाहिए, तो जेर यानी प्लेसेंटा जो होता है वो ब्याने के कितने दिन बाद गिरना चाहिए, तो वो आपका राइट ऑप्शन इसमें से हिसाब है दो से चार घंटे, दो से चार घंटे हो जाएगा। उसके बाद भी अगर नहीं गिरता है तब आप चिकित्सक को बुलाएंगे, पशु चिकित्सक को। अब ये फिल इन द ब्लैंक्स आ चुका है यहाँ पर। ये है पशुओं को गिराने की सबसे अच्छी विधि। फिर मैं आपको बताता हूँ, ये भी इस बार आया था लेकिन थोड़ा सा मतलब अंतर किया था उसमें। बैल को गिराने की सबसे उपयुक्त विधि, तो बैल भी तो पशु ही है, तो किसी भी पशु को गिराएंगे तो गिराने की सबसे उपयुक्त विधि हो जाएगी परिवर्तित रियूब्स विधि। परिवर्तित रियूब्स यानी मॉडिफाइड रियूब्स विधि। आगे दूध में पानी का अपमिश्रण ज्ञात करने हेतु किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो ये हो जाएगा लैक्टोमीटर, यानी जो लैक्टोमीटर होता है दूध में पानी का अपमिश्रण ज्ञात करने हेतु लैक्टोमीटर उसका प्रयोग किया जाता है। या ये भी देता है दूध में शुद्धता ज्ञात करने हो तो, तो वो भी हो जाएगा लैक्टोमीटर। एक ही बात है दोनों। एक पूछा जाता है ब्यूटारोमीटर, तो दूध में वसा का प्रतिशत ज्ञात करने हेतु यानी वसा यानी फैट का प्रतिशत ज्ञात करने हेतु ब्यूटारोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर तीसरा है विद्युत संरोधक में, यानी जो विद्युत से वो संरोधक होता है, डिहॉर्नर होता है, उसका तापमान यानी कितना उसको गर्म रखते हैं, कितना टेम्परेचर रखते हैं। काफ़ी नॉर्मल सा क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है। 540 डिग्री सेल्सियस रखते हैं। आगे है बकरी की फैमिली, तो हम आपको पता ही है गाय, भैंस, भेड़, बकरी चारों की फैमिली होती है बोविडी। ये चारों बोविडी कुल के ही होते हैं। और मुर्गी जो है उसका अलग है, मुर्गी का फेसियोनिडी कुल होता है। और अगले है हरे रसीले हरे चारे में शुष्क पदार्थ का प्रतिशत पूछा जाता है। और दोस्तों इस बार पानी का प्रतिशत पूछा जा पूछा गया था, शुष्क हरे हरे रसीले चारे में पानी का प्रतिशत इस बार पूछा गया था और इसमें ये शुष्क पदार्थ का प्रतिशत पूछा गया है। तो एक का आपको पता है, दूसरा का आप आसानी से लिख सकते हैं। तो शुष्क पदार्थ, तो शुष्क पदार्थ जो है इसमें 20 से 25 प्रतिशत शुष्क पदार्थ पाया जाता है, 20 से 25 प्रतिशत। अगर 100 में से 20 से 25 घटाएंगे तो आता है सत्तर से तो पचहत्तर से 80 प्रतिशत। तो जो पानी होता है वो 75 से 80 प्रतिशत पाया जाता है। इस बार आया था ये। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने ध्यान नहीं दिया, आंसर भी दिया हुआ है, ये आप देख ले सकते हैं। 280 दिन विषाणु मेहसाना 145, ये दोस्तों गाय का गर्भकाल दिया है। ये खुरपका यानी एफएमडी का कारण है, संकर नस्ल, बकरी का गर्भकाल, प्लेसेंटा गिरने का समय। और ये दोस्तों मैंने आपको बताया, देखा ही नहीं मैंने, यहाँ पे आंसर दिया हुआ है ऑलरेडी। परिवर्तित रियूप्स विधि, लैक्टोमीटर 540 डिग्री सेल्सियस, बोविडी, और ये जो 20 से 25 प्रतिशत यानी शुष्क पदार्थ है, ये गिराने की विधि है, ये दूध में शुद्धता, ये उसका सिंगरोधक का तापमान है, ये बकरी का कुल है। दोस्तों ये, ये मैंने कहा था ना, देखिए मैंने जल्दी किया तभी वीडियो काफ़ी लंबी हो गई। ये था आपका पूरा क्वेश्चन पेपर। दोस्तों कल जो आपका बोर्ड एग्जाम है अर्थशास्त्र का यानी कृषि अर्थशास्त्र का, दोस्तों सभी को मेरी तरफ से ऑल the best. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, आप लोग ही टॉपर दोस्तों बनेंगे। और मैंने दोस्तों कृषि अर्थशास्त्र का वर्ष 2020 का क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी सॉल्व करके अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप ज़रूर उसको देखें एक बार एग्जाम हॉल में बैठने से पहले। और दोस्तों कृषि अर्थशास्त्र का जो यूपी बोर्ड द्वारा जारी किया हुआ मॉडल पेपर है वो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, वो भी आप देख लें। ज़रूर मॉडल पेपर से 3 से 4 क्वेश्चन फंसेंगे। और कल ही दोस्तों मैं भी ट्वेल्थ में ही हूँ एग्रीकल्चर से, कल ही जैसे ही एग्जाम मैं अटेम्प्ट करके आता हूँ तुरंत मैं आपको क्वेश्चन पेपर दोस्तों दिखाऊंगा, ज़रूर इसमें से आने वाला है। चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Have a nice day, thanks a lot, all the best for your board exam.